Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, mop up round और stray vacancy round, एमसीसी के stray vacancy round और mop up round का शेड्यूल चेंज हो गया है, इनकी डेट एक्सटेंड हो गई है। मैं आपको यहां पर सबसे पहले mop up round की डेट बताऊंगा। ये पहले ऑलरेडी एक्सटेंड थी 16 मार्च 22 तक, इसको 19 मार्च 22 तक एक्सटेंड किया गया है। registration की डेट, चॉइस फिलिंग की भी वही डेट है 19 मार्च 22 तक। जो registration फैसिलिटी है वो दोपहर तीन बजे तक है 19 मार्च 22 को, लेकिन जो चॉइस फिलिंग की फैसिलिटी है वो रात 12 बजे तक है और इसमें आप चॉइस लॉक कर सकते हैं चार बजे से लेके ग्यारह पचपन तक 19 मार्च 22 तक mop up round के लिए। इसमें आप फ्रेश registration करना है, जिन कैंडिडेट को अभी तक नहीं किया है 19 मार्च तक कर सकते हैं। उसके बाद चॉइस फिलिंग 19 मार्च 22 रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक कर सकते हैं। इसके बाद में रिजल्ट इसका 23 मार्च 22 को आएगा। 23 मार्च 22 को एमसीसी के mop up round का रिजल्ट डिक्लेयर होगा। ये प्रोविजनल रिजल्ट एक दिन पहले डिक्लेयर हो सकता है, यानी 22 मार्च 22 को हो सकता है प्रोविजनल, लेकिन जो फाइनल रिजल्ट आएगा 23 मार्च 22 को आएगा। रिपोर्टिंग डेट होगी कॉलेज के लिए 24 मार्च से लेके 29 मार्च 22 तक रहेगी। तो ये तो है mop up round का शेड्यूल। इसके बाद mop up round के शेड्यूल के अकॉर्डिंग ही stray vacancy round का शेड्यूल एक्सटेंड हुआ है। इसका रिजल्ट आएगा थर्टी फर्स्ट मार्च 22 को। stray vacancy round में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई उनकी रिपोर्टिंग होगी फर्स्ट अप्रैल 22 से लेके फिफ्थ अप्रैल 22 तक। तो ये शेड्यूल है, अभी New schedule है एमसीसी का, एक्सटेंड हुआ है। इसके अकॉर्डिंग आप अपनी चॉइस फिल कर सकते हैं, नेक्स्ट प्लानिंग कर सकते हैं। नई अपडेट के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।